आप सभी लोगों का हमारी Shama's gardening में बहुत बहुत स्वागत है। आज का मौसम बहुत अच्छा है, कानपुर में हल्की हल्की बारिश हो रही है, सुबह का वक्त है। और आज हम बात करेंगे बहुत ही खूबसूरत flowering plant Aster की। Aster बहुत ही खूबसूरत flowering plant होता है और बहुत से लोगों ने मुझसे कहा था कि ये फरवरी तक फ्लावरिंग नहीं देते, नहीं, ये बहुत अच्छी flowering plant है और ये आपको अप्रैल तक फूल देते हैं। और देखिए मेरे यहाँ गार्डन में कितनी ज़बरदस्त अच्छी फ्लावरिंग खिली हुई है, बहुत प्यारे लग रहे हैं। कलर की वैरायटी मैं आपको बता देती हूँ। इसमें डार्क कलर भी आता है, लाइट कलर आता है, पिंक है, डा, डार्क ब्लू है, ऐसे येलो कुछ कलर में है, ऐसे इसके कई कलर आते हैं। Single pattern and double pattern दोनों आपको मिल जाएंगे नर्सरी में। अगर इसका प्लांट अभी भी लगा सकते हैं तो फरवरी में लगाइए, अप्रैल तक आपको अच्छी फ्लावरिंग। इस टाइम जब भी नर्सरी से लेने जाएंगे तो ये फ्लावरिंग का टाइमिंग है, बहुत खूबसूरत फ्लावरिंग होती है। और इसका सही टाइम मैं आपको बताती हूँ, इसको सीड के थ्रू हमेशा नवंबर के महीने में या अक्टूबर के महीने में आप आसानी से लगा सकते हैं। इसकी पौध मैंने लगाई हुई थी और देखिए कलर कितने प्यारे प्यारे, खूब अच्छी फ्लावरिंग होती है। अगर आपको इसको एक गमले में लगाएंगे तो एक प्लांट मत लगाइए, जब भी लगाइए पाँच या चार या पाँच प्लांट एक गमले में लगाइए। अगर ज़्यादा अच्छी स्पेस है, अच्छी स्पेस है प्लांट जगह आपके गमले में, तो आप इसको काफ़ी सारे प्लांट लगा सकते हैं। तो ये ज़्यादा बुशी उसी वजह से होगा, जब ये प्लांट आप लगाएं तो इसको थोड़ा सा बड़ा होने के बाद इसकी पिंचिंग करते रहिए। अगर पिंचिंग नहीं करेंगे तो सिंगल एक प्लांट एक स्टिक आएगी, उसी में आपको फूल फिर मिलने वाला है। अगर हम इसको पिंचिंग करते रहेंगे तो काफ़ी सारी ब्रांचेस इसमें मिलेंगी आपको। और फिर देखिए ब्रांचेस, जितनी ब्रांचेस होंगी उतने खूबसूरत आपको उसमें फूल मिलने वाले हैं। तो ज़्यादा हाइट इसकी नहीं होती है, बहुत कम हाइट होती है और ईज़िली आपके हैंगिंग बास्केट में भी अगर लगाना चाहते हैं तो हैंगिंग बास्केट में इसलिए इसको लगाने के लिए नहीं मैं बता रही हूँ कि ये काफ़ी थोड़ा सा लंबा हल्का सा होता है, ज़्यादा लंबा नहीं होता। मैं हैंगिंग बास्केट में अगर लगा सकते हैं तो लगा भी लीजिए, मगर ये नीचे की तरफ डंडियाँ इसकी टूट जाएंगी, इसलिए ज़्यादातर इसको टेन इंच के गमले में लगाइएगा, फैले हुए गमले में। और मिट्टी की बात कर लेते हैं, इसकी मिट्टी बिल्कुल सॉफ्ट होती है, वेल एंड सॉइल जो हम अपने गार्डन की मिट्टी बनाते हैं उसी में आप इस प्लांट को लगाइए और बहुत ही अच्छे से सर्वाइव करेगी। तो देखिए इसमें इस टाइम एक एक बात की और है, इसमें छोटे छोटे कीड़े लग जाते हैं। मैं अक्सर आपको बता देती हूँ हर प्लांट के बारे में कि देखिए इसमें इसमें बहुत ही ईज़िली वो छोटे-छोटे कीड़े होते हैं, उनके लिए आपको क्या करना है, नीम ऑयल का स्प्रे करना है। नीम ऑयल और वन स्पून नीम ऑयल और वन स्पून आपको डिटर्जेंट या शैम्पू कोई भी लेके इसको मैश करिए अच्छे से और फिर उसका छिड़काव हर पंद्रह दिन में एक बार करते रहेंगे तो इस प्लांट में कभी आपको कीड़े नहीं मिलेंगे और बहुत ही खूबसूरत खूबसूरत फ्लावरिंग मिलेंगे। जब भी इसमें फ्लावरिंग का टाइमिंग आने लगे, आप समझिए कि कलियाँ आ रही हैं, तो आप इसमें गोबर की खाद मिला लीजिए और राख मिला के एक एक मुट्ठी सभी प्लांटों को दीजिएगा। और हफ्ते में एक बार आपको नीम खली मस्टर्ड खली की किट दे दीजिए, खाद बहुत अच्छी होती है। बनाना पिल्स दे दीजिए। इस इनसे ये होता है कि आपके प्लांट की ग्रोथ बहुत अच्छी होती है उसमें जो फ्लावरिंग निकलते हैं, उस फ्लावरिंग की साइज़ बहुत अच्छी होती है। देखिए साइज़ देख रहे हैं ना, कितने बड़े बड़े बिल्कुल सूरजमुखी की तरह लग रहे हैं, बहुत ही खूबसूरत लग रहे हैं। तो मैंने ये जो आपको बताया इस प्लांट Aster प्लांट प्लांट की और जो सिंगल पैटर्न जो आपको मैं दिखा रही हूँ और डबल पैटर्न के जो मैंने नेक्स्ट वीडियो पहले आपको मैंने डाल रखे हैं, उसमें आप चेक कर सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग होती है। और आप अगर छोटा सा एक प्लांट अगर लगाना चाहते हैं, सिर्फ आप इसको पाँच इंच के गमले में लगा लीजिए। देखिए कितने अच्छे से उसकी ग्रोथ होती है। इनकी रूट्स ज़्यादा बड़ी बड़ी नहीं होती हैं, ज़्यादा हैवी रूट्स नहीं होती, तो आपको ज़्यादा प्रॉब्लम होने की ज़रूरत नहीं। देख रहे ना, मैंने एक प्लांट में कई सारे, एक गमले में कई सारे प्लांट लगा रहे हैं, छः सात प्लांट हैं। और कई प्लांट ऐसे होते हैं कि हमारे जिस टाइम मैंने लगाया था बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही थी, तो कई प्लांट ख़राब भी हो जाते हैं। तो देखिए कितने अच्छे से ग्रोथ हो रही है। बड़े बड़े कंटेनर मैंने इसलिए लगाया कि मेरे पर ये खाली पड़े हुए थे। और ये देखिए इनकी कलियाँ होती इस तरह से, बिल्कुल देख रहे हैं ना, इस टाइम बिल्कुल कलियाँ होती हैं और इसी में ये कल, ये पिंक कलर का खूबसूरत फूल खिलेगा। पौध लगाने से ये होता है कि आपको सारे कलर ज़्यादातर एक जैसे मिल जाते हैं। अगर प्लांट लेके आएंगे ट्वेंटी रुपीज़ का पर प्लांट हमारे यहाँ मिल जाता है, तो उसमें ये होता है कि आपको हर फूल खिला हुआ मिलेगा और उसकी ग्रोथ भी आपको देखने को मिल जाती है। इसलिए तो हमारे पौध वो ट्वेंटी रुपीज़ में मैंने टेन रुपीज़ में इतने सारे फूल प्राप्त किए हैं। तो और बहुत ही प्यारे प्यारे क्यूट क्यूट flowering plant है। सनलाइट की बात कर लेते हैं। इसको सनलाइट आप winter की तो फुल सनलाइट का तो winter flowering plant है। और वाटरिंग की बात कर लेते हैं, जब भी इसमें आप पानी सूख जाए, मिट्टी बिल्कुल ड्राई हो जाए, तभी पानी दीजिएगा। winter की ज़्यादातर मैं स्पेशली आपको बताती हूँ कि winter की ज़्यादातर फ्लावरिंग प्लांटों को पानी कम देना चाहिए, तो इससे अच्छी ग्रोथ बनती है। तो चलिए देखते हैं और भी मेरे खूबसूरत फूल। देखिए डहलिया बहुत ही प्यारा खूबसूरत फूल खिल रहा है और बहुत ही अच्छी मैं इसकी वीडियो आने वाली है और ज़बरदस्त इसकी फ्लावरिंग मैं जो राज बताऊँगी। देखिए ना कितने बड़े बड़े फूल हैं, बिल्कुल एक हाथ पूरा समा जाए, अभी पूरा प्रॉपर खिला भी नहीं है। तो चलिए इसके बारे में मैं इस वीडियो में ज़रूर बताऊँगी। और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन दबाना जरूर याद रखिएगा, जिससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank for watching my video. बहुत बहुत धन्यवाद।